हेलो फ्रेंड्स आप सभी को पता है होगा अभी लोगडाउन होने के कारण सारे आपकी जो कमपनिस होगी यो बंदो चुकी होगी तो आपके अकौर्ड में पैसा भी नहीं आता होगा अगर आपने गलती से भी बज़ा से लोन लिया होगा कोई भी मोबाल लिया होगा हमाई भर दीजे तो इस सिच्वेशन में आप क्या करोगे उसकी पूरी जंगर एक पर स्वीडियो के अंदर मिलने वाली है नमस्का दोस्तों मेरा ना मेरा उल और आप देख रहे अपना हमारा चैनेल तो आई शुरू करेंगे तो मेरे जो फ्रेंड था उसने बज़ाज के काड के उपर एक मोबाल ले आता ओपो एनाइन का तो फ्रेंड उसको बारबर कॉल आते थे बज़ाज वालों के कि आप यह में भर दो उसने कहा था कि मैं अभी जो कंपनी में काम करता था वो कंपनी भी बंदो चुकी है अभी मेरा जो सेलरी वो अटक गया है अभी को नहीं जान रहे थे लेकिन बज़ाज वालों का हरोज उसको कॉल आता है दिर में 4-5 बार कॉल आता है कि आप पेमेंट कर देजे तो आप ही बताओ बंदा कहा से पेमेंट भरेगा उसने कहा कि लोगड़ां खतम होने के बाद मेरा कंपनी चलो जाएगा तो जो भी आपका बाउंस चाज़े से बैंक का चाज़े से में सार यहां एक साथ भरने वाला हूँ फिर भी बज़ाज वाली उनका एक भी बात सुनने रहे और उसको फोर्स करें कि आप पेमेंट भरो का से भी लो उदार लो आपके फिरेंट से पैसा लो लेकिन पेमेंट भरो तो अगर अभी आपका पैसा नहीं भर सकता क्योंकि मेरे अकॉड में अभी कुछ भी पैसा नहीं है जब मेरा कंपनी चलो हो जाएगा तो मैं आपका जो आमाउंट है वो पूरा जो बैस रहेगा उसके सेथ मैं आपको पूरा लोटा दूँगा और उनका बोल दो कि गवर्मेंट नों तो एक नियम निकला है उसके तेथ आप तीन मैंने तक कोई भी एमाई नहीं भर सकते मतलब कि तीन मैंने के लिए आप कोई भी एमाई मत भरो तीन मैंने के बाद जो भी आपका रेगुलर एमाई है वो चलो हो जाएगा मैंने बहुत सरे company से loan लिया था A1 Createsic Mobile लिया था तो वो लोग सामने से मुझे call किया कि आपको 3 minute के लिए छूट चाहिए कि ने तो मैंने उनको कहे दा कि मैं 3 minute तक EMI नहीं बढ़ सकता तो वो लोग ने 3 minute तक मेरे से कोई भी EMI नहीं लिया लेकिन बजाज वाले जो fraud company है बजाज में उसको fraud कहने वालो क्योंकि बहुत सारे charges लगाती है बजाज वालों ने क्या किया वो आपको लोगों को call ने करेगी उनका जो website है official बजाज़िंसर.in उसके अंदर जो moratorium है मतलब EMI 3 minute के लिए माप करने का चुट देने का उन्होंने वो application online रख दिया तो application का date ता कुछ 22 तारिक 27 तारिक ऐसे कुछ ता 12 दिन का उसके अंदर जिन लोगों ने register किया उन लोगों को 3 मेने के लिए बजाज का EMI उसके उपर चुट मिल गई लेकिन जो हमारे भाई लोग गाव में रहते जापन 8 का सुयुदा नहीं है जो लोग को YouTube कुछ मालूम नहीं उन लोग को कैसा पता चलागे कि हमें इस form को भरना है जो जब आपको बजाज का call आ जाएगा तो उनको कही दो कि अगर आपको EMI लेना है तो आप लोग call करते हो और जो government नहीं खा थे कि 3 मैंने के लिए EMI छूड दो तो उसके लिए आपने हमें call क्यों नहीं किया तो 3 मैंने के लिए आपने call क्यों नहीं किया आपने call करना चाहिता कि आप 3 मैंने के लिए EMI मत भरो उसके लिए आप online जाकर form भरो तो आप लोग भर देते लेकिन बज़े जो लोग ने आपको कोई भी नहीं सुना जो भी form तो online अपलोड कर दिया जो लोगों जो शहर के लोग है मतलब city में रहते वो लोग ने वो form भर दिया जो पड़े लिके लोग है लेकिन जो मेरे subscriber से लोग जो मेरे को follow करते वो लोग बहुत सारे उपी विहर के लोग है और गाव में रहते उनके पास net नहीं रहता है, internet नहीं रहता वो लोग कोई इतना जानकरी नहीं है तो लोग कहां से form भरेंगे जबी कोल आएगा तो उनको बोल दो कि अगर आपको पैसा लेना है तो आप डारेक्ली घर पे आजाओ और अभी lockdown चल रहे तो आपके पास घर पे कोई भी बंदा नहीं आने वाला अगर आज आता है तो आप पोलिस करने भी कर सकते अगर आपको पैसा चाहिए तो आप डारेक्ली मेरे घर पे आजाओ मैं पैसा दे दूँगा और आपको पता ही होगा कि गवर्मेंट ने खागा कि 3 मने के लिए यह मैं मत लो लेकिन बज़ाज जो फ्रॉड कंपनी है आपको मालूम है 495 रुपीज बाउंस चाहिए लगाते हैं यह मैं बाउंस होने के बाद उसके बाद 295 रुपीज बैंक का चाहिए रहता है ECS फिल्ड होने के कारण इसी तरह से मेरे 10,000 रुपीज उन लोगों का जो बाउंस चाहिए मुझे लगा है लेकि मैंने जो अकाउंट था बैंक अकाउंट भी क्लोज किया है तो अगर अगर आपको भी बहुत सारे चाहिए लगा है बजजज वालों ने तो जो भी आपका बैंक एकाउंट होगा वो डारेकल बंद कर दो बंद भी करने की जरूरत नहीं आप उसके अंदर पैसा रखो ही मत और बजजज वालों को कहे दो कि मुझे कुछ भी नहीं भरना क्योंकि आप सभी को पता होगा कि आपके पास पैसा नहीं है तो आप कहां से भरोगे पैसा वो लो सब्सक्राइब कर दो कि अगर dapat पर संपर सब्सक्राइब अंदर भात्रुमिंग और तो आप लोग को Communication कर लेकि कि हम बैसा कुछ भी न nouvelle के लिक्षाइं ना जाना कि लोग ते उन लोग ने online form भर दिया लेकिन जैसे हम लोग गरीब लोग है हम लोग के पास फर्म आया है नहीं और हम लोग को पता भी नहीं चलेगा क्योंकि हम लोग गाव में रहते और कुछ इंफर्मेशन नहीं तो आप टेंशन मतलो फ्रिंड्स उनका को लाए उनको गाली दौ फही दो अगर वो अच्छी से बात करेगा तो आप अच्छी से बात को लução करेगा तो तो उसका recording करके डखो और उसको गाली दो मैं आपके सपोर्ट में हूँ जो भी आपके पास recording आ जाएगा वो आप मुझे भेज दो मैं आप YouTube पे आपकी तरफ से लोड कर दूँगा आप आपके इंफोर्मेशन अचले लगी होगी अगर अचले लगी हो तो इस लिए को लाइक जरू करना और मेरे चाने को सब्सक्राइब जरू करना और कोई भी बज़ाच के ड़ेटा प्रॉलमे होगी तो नीचे कमेंट जरू करना या मुझे एमेल लिक्स देना मैं आपकी प्रॉलमे को सब्सक्राइब कर दूँगा लासे दिखने के लिए बद बदने वा जहिन उन्दे मातरम